Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं पहुंच गई हूँ। कहाँ पहुंची हूँ?
तुम बताएगी, हमेशा हम लोग नहीं बताएंगे, तू खुद बताएगी कहाँ पर।
Shut up. तो हम लोग पहुंच गए हैं तिरुपति बालाजी।
सोच ले सोच ले। हाँ,
तो चलो दर्शन करते हैं।
मोबाइल तो जमा हो जाएगा।
वो मार्केट वगैरह और बाकी सारा मेन मंदिर का बाहर से आप लोग को दर्शन करवा दूंगी, अंदर से तो नहीं कर सकते ना, कोई बात नहीं।
तो बोलो श्री गोविंदा।
गोविंदा।
चलो चलते हैं। और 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 बालाजी।
चप्पल पहनोगे?
तो जैसे कि आप लोग देखे होंगे मैं तिरुपति बालाजी पहुंच गई थी और वहां से फिर हम लोग जीप किए और फिर उसके बाद हम लोग जा रहे हैं Tirumala, जो कि ऊपर में है, पहाड़ के ऊपर में ही है बालाजी का मंदिर। तो वहां जाने के लिए बाकी बस वगैरह भी चलता है, तो आप लोग बस वगैरह से भी आ सकते हो या पर्सनल गाड़ी वगैरह करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो यहाँ पे पर पर्सन जो रहता है एक सौ तीस रुपये हम लोग से लिया था जीप वाला, बाकी बस वाले से आओगे तो नब्बे रुपये के आसपास लेगा।
मेरा खाना पूरा खत्म हो चुका है और इसको देख लो और इसको भी देख लो। मेरा खाना ले लिए तो क्या कर सकती हूँ मैं, खाली प्लेट ही देख सकती हूँ।
तो हमारा खाना तो कंप्लीट हो गया था, लेकिन अभी तक के हमारे रूम का नंबर नहीं आया था, इसलिए हम लोग ऐसे ही रोड पे घूम रहे थे। फिर क्या ही कर सकते हैं।
अभी तक के हम लोग को रूम नहीं मिला है। मेरे गाइड लोग जो आए हैं इतने गंदे आए हैं, इतने गंदे। ये दो आदमी लोग, इन लोगों का दूसरा दूसरा बार है, लेकिन उसके बावजूद इन लोग मेरे को ठीक से गाइड नहीं कर पा रहे। मतलब मेरा फर्स्ट टाइम का एक्सपीरियंस इतना गंदा कर रहे हैं। तुम कभी भी आए रहो, तुमको बताना चाहिए। ये तो अभी आया था, ये गाइड भी कोई काम का नहीं है। नेक्स्ट टाइम इसको कोई लेके नहीं आना, नहीं तो तुम्हारी वाट लग जानी है। अभी हमको आए कितना देर हो गया, दो बजे से दो बजे से आए आए अभी बज गया है पाँच और अभी तक के रूम नहीं मिला। अब कब रूम मिलेगा, कब जाके हम लोग रेडी होंगे, कब जाके दर्शन होगा पता नहीं। और लोगों से पूछे तो नौ नौ घंटे लग रहे हैं लाइन पे अभी।
और यहाँ पे ऐसा खिचड़ी मिलते रहता है, मतलब भगवान का प्रसाद टाइप बोल सकते हो। तो यहाँ पे हर थोड़े थोड़े देर में ऐसा मिलते रहता है। तो हम लोग को रूम वगैरह तो मिल गया था, बाकी मैं vlog के लास्ट में आप लोग को दिखाऊंगी कि रूम वहाँ का कैसा है। बाकी हम लोग जल्दी से रेडी होके निकल गए थे बालाजी के दर्शन करने के लिए, क्योंकि बहुत टाइम हो गया था, मतलब करीबन आठ बज गया था, शायद आठ साढ़े आठ के आसपास हो गया था टाइम। और उसी के चक्कर में हमारे साथ बहुत बड़ा मोए मोए भी हो गया था, क्योंकि मतलब हम लोग रूम से जैसे ही बाहर निकले तो उसके बाद फिर मतलब वैसे जीप अगर खड़ी रहती है ना, तो उनको ही पूछे कि वहां तक के जाने का कितना रुपए लोगे, तो वो बोलता है कि दो सौ रुपये। तो हम लोग मतलब पूछे कि कितना दूर क्या मतलब, तो पर वो घुमा दे रहा था, मतलब लैंग्वेज यहाँ पे समझ में नहीं आ रही, इस टाइप का हो रहा था। और जब हम लोग फिर वहां पहुंच के देखे तो मात्र दो किलोमीटर था, उसके लिए हम लोग दो सौ रुपये पेड किए। मतलब पर्सनल गाड़ी कर रहे हो इस टाइप का, मतलब क्या ही बोल सकते हैं। लेकिन लैंग्वेज के कारण यहाँ पे बहुत दिक्कत होता है, पर कोई ना, मंदिर के पास में ही वो छोड़ दिए थे हम। उसके बाद हम लोग अंदर एंट्री कर लिए और ये पूरा ऐसा जेल जेल टाइप का रहता है, मतलब एक बार ही अगर आप लोग अंदर आ गए तो बाहर निकल ही नहीं सकते हो, ऐसा हो जाता है। और इतनी लंबी लंबी लाइन रहती है, इतनी लंबी लंबी लाइन रहती है कि क्या ही बताऊं मैं, बहुत ज्यादा भीड़ रहता है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोग को देख के ही पता चल रहा होगा कि कितनी ज्यादा भीड़ है। और ये सिर्फ अभी एक कमरे पे है, मतलब यहाँ पे ऐसा बहुत सारे रूम वगैरह है जहाँ पे एक एक करके जैसे जैसे बढ़ते जाता है, मतलब एक रूम में करीबन चार पाँच सौ के आसपास लोग रहते हैं, उस टाइप का बंद कर देते हैं। फिर दूसरे रूम में, जैसे कि ये देखो मैं दिखाती हूँ, यहाँ पे एक और रूम जो दिख रहा है ना आपको दूर पे, वहां पे भी मतलब एक एक करके ये सब भरते जाता है। उसके बाद में जाके दर्शन करने के लिए होता है यहाँ पे। हम लोगों को तो लगा था जैसे श्रीशैलम में, मतलब श्रीशैलम में भी ऐसे ही रहता है कि एक मतलब रूम भरते जाता है भरते जाता है, ऐसे पांच छह टाइप के रूम रहते हैं वहाँ पे, मतलब दो सौ तीन सौ टाइप के लोग रहते हैं। फिर जैसे जैसे भरते जाता है तो मतलब नंबर वाइज करके एक एक करके खाली होते जाता है, फिर वहां से दर्शन करते जाते हैं, तो उस टाइप का ही होगा। लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं रहता है बाबा। मतलब हम लोग करीबन साढ़े आठ बजे से आए थे, उसके बाद हम लोग के दर्शन हुए हैं करीबन एक बजे दोपहर के। तो आप लोग सोच सकते हो कि कितनी ज्यादा टाइम लगता है यहाँ पे, मतलब मैं क्या बताऊँ, मेरा फर्स्ट टाइम का एक्सपीरियंस था। यहाँ पे तो हर कोई इंसान सो गया था, मतलब हॉल टाइप का बना दिए थे जैसे स्टेडियम वगैरह पे रहता है ना उस टाइप का, और हर कोई सो गया था, लेकिन मैं को नींद ही नहीं आ रहा था, पता नहीं ऐसा था कि कब दर्शन होगा।
और मैं तो मौन व्रत भी रखी थी कि जब तक के दर्शन नहीं होगा तब तक के मैं कुछ नहीं बोलूंगी, लेकिन मैं थक गई थी अकेले चुप रहे रहे बाबा, लेकिन फिर भी दर्शन हुए, सब चीज़ अच्छे से हुआ। उसके बाद फिर ये बाहर का व्यू है, अंदर तो मोबाइल वगैरह अलाउड नहीं था तो लॉकर वगैरह पे ही हम लोग रख दिए थे। बाकी यहाँ पे कुछ न, आ, मतलब कुंड टाइप का ही बना था जहाँ पे नहा वहा भी सकते हैं इस टाइप का, तो यहाँ पे वैसे ही था। यहाँ पे मंदिर वगैरह का मैं बाहर से ही आप लोग को दिखाई, बाकी अंदर तो नहीं दर्शन कर सकते ना, यहाँ बहुत स्ट्रिक्ट रहता है, मतलब अलाउ नहीं करते हैं। बहुत दूर तक के तो लेके गई थी मोबाइल, लेकिन उसके बाद तो जमा करवा दिए तो नहीं हो पाया। बाकी ये रंगोली टाइप कितना प्यारा बना है, बहुत अच्छा लगा। और ये है मेन मंदिर यहाँ का बालाजी का। तो आप लोग भी कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग में से कौन-कौन बालाजी दर्शन करने के लिए आए हैं या कौन-कौन प्लान कर रहे हैं दर्शन करने का, आने का यहाँ पे। तो मैं तो यही बोलूँगी कि <laughs> अगर आप लोग दर्शन करने आने वाले हो तो आप लोग नीचे में रुक सकते हो, क्योंकि यहाँ पे रूम लेने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। बाकी सारा चीज़ तो बहुत अच्छे से होता है, मतलब खाना पानी वगैरह चाय वगैरह सब चीज़ आप लोग को मिल जाएगा, लेकिन रूम के लिए ही बहुत ज़्यादा मतलब रुकना पड़ता है, बहुत वेट करना पड़ता है। बाकी सारा चीज़ अच्छा है यहाँ पे और कोई चीज़ का तो दिक्कत नहीं है। और वहाँ पे भी जैसे दर्शन करने के लिए था तो हमको सुबह चाय वगैरह दिए थे, इडली सांभर वड़ा का नाश्ता वगैरह दिए थे, सब चीज़ रहता है अंदर पे, मतलब हर चीज़ देते हैं, चाय वगैरह भी दिए थे। और उसके बाद रात को भी खिचड़ी वगैरह दिए थे। तो वहाँ पे ऐसा है कि आप लोग बस एक बार ही चले गए तो दोबारा आप लोग निकल नहीं सकते हो, बस यही चीज़ का दिक्कत है। बाकी मतलब पूरा जेल टाइप ही है समझ लो। खाना पानी आप लोग को सब चीज़ मिलेगा, लेकिन सिर्फ निकल नहीं सकते वहां से बाहर, जब तक के दर्शन ना हो जाए तब तक के नहीं निकल सकती, तो ऐसा है। बाकी यहाँ से बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैं आप लोगों को गुम्बद वगैरह दिखा रही थी कि ये पूरे जो सात गुम्बद बने हैं वो पूरे सोने के बने हैं। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा यहाँ आके, बहुत अच्छा लगा सच में। तो मैं दूर से भी जा रही थी कि मंदिर अच्छे से आप लोग को दिखा पाऊँ करके। बाकी यहाँ पर भी सब पूजा वगैरह कर रहे थे और यहाँ से व्यू बहुत अच्छा आ रहा था मंदिर का, मतलब वो कैमरे पे तो पता नहीं, लेकिन सामने से बहुत अच्छा लग रहा था, यहाँ आके अलग ही सुकून मिल रहा था ऐसे। तो यहाँ पे फिर केला पेड़ वगैरह भी देखी, जो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि सारा खाना वगैरह यहीं पे मिलता है ना, इसी पे मिलता है। तो और फिर यहाँ पे बाल वगैरह भी देना चाहते हो तो आप लोग दे सकते हो। मैं तो मंदिर दर्शन करके आ गई उसके बाद दे रही हूँ, लेकिन सबको दर्शन करने के पहले देते हैं। लेकिन यहाँ पे नहीं रहता है। मैं मुझे भी मन था कि मैं पूरा बाल दे दूँ, लेकिन अब फैमिली जानते हो ना, नहीं हो पाता। लेकिन मैं बोली थोड़ा सा ही कम से कम दे के जाती हूँ, यहाँ पे हर कोई आता है तो देता ही है करके। और यहाँ पे जितने देखी उतने सारे के सारे लेडीज लोग ही थे यहाँ पे जो बाल वगैरह काट रहे थे।
और यहाँ पे करीबन करीबन मतलब हर कोई जितने लोग भी आते हैं, चाहे वो मतलब कहीं से भी आए, लेकिन यहाँ पे बाल देते ही है, कंपलसरी टाइप का है। और ऐसा है कि हम लोगों को जैसे थोड़ा सा लगता है ना, लेकिन वहां पे हर कोई ऐसे ही घूम रहा था, तो देख के बहुत अच्छा भी लग रहा था। और यहाँ पे मतलब बच्चे लोग दे रहे थे तो उसकी बहन रोने लग गई थी इतना ज्यादा। तो मेरा भी हो गया था कटिंग वगैरह, तो फिर मैं बाहर आ गई और यहाँ से आप लोग देख सकते हो कि कितना ज़्यादा क्राउड है। ये सारे लोग लाइन पे लगे हुए थे और हमको बहुत ज़्यादा भूख लग गई थी, तो फिर हम लोग आ गए कुछ खाने के लिए। तो यहाँ पे ये पूरी सब्जी मिला, तो यहाँ पे भी मतलब रेट वगैरह वैसे ही रहता है, चालीस रुपये पचास रुपये इस टाइप का ही रहता है। तो इस टाइप का ही लेते हैं, मतलब केला के पत्ती कंपलसरी है यहाँ पे, देते ही देते हैं, उसी पे ही खाना देते हैं। तो ये हम लोग डोसा इडली सांभर वड़ा वगैरह ऑर्डर किए और फिर मुझे मिल गया आम। तो ये मेरा फेवरेट है यार, मैं बहुत खाई हूँ। और फिर यहाँ पे मार्केट वगैरह है तो हम लोग थोड़ा सा शॉपिंग वगैरह किए, प्रसाद वगैरह भी लेना था और कुछ कुछ चीज़ें मतलब लेना था तो वो सब लिए। तो हम लोग जो होटल में रुके हैं तिरुपति में, मतलब तिरुपति माला पहाड़ के ऊपर, तो ये हमारा रूम है जो कि हमको सिर्फ और सिर्फ मिला है पचास रुपए में। मतलब एक रूम हमको मिला है पचास रुपए में। तो चलो आप लोगों को भी मैं दिखा देती हूँ। तो ये नॉर्मल ऐसे ही हॉल टाइप है, तो यहाँ पे भी आप लोग बेड डाल के अगर एक्स्ट्रा होता है तो सो सकते हो क्या। और यहाँ पे ये लोग पैकिंग कर रहे हैं, एंड टाइम में इन लोगों को याद आता है, क्या बताऊँ। और ये यहाँ का ये बेड़ी गजरा, ठीक है, तो ये मैं ली थी एक दो रील बनाऊंगी करके, लेकिन मैं सो गई <laughs> तो हुआ नहीं, अब देखते हैं। और ये है बेड और इसके साथ सिर्फ एक ही पिलो दी। तो बेडशीट वगैरह हम लोग को तो नहीं मिला था, पता नहीं, क्योंकि हम लोग तो कल रात भर यहाँ पे रूम पे थे ही नहीं, मतलब लिए बस थे, सिर्फ रेडी होके सीधा मंदिर गए थे, जो सुबह सुबह भी नहीं बोल सकते, दोपहर को अपन आए हैं वापस।
तो कोई मतलब का नहीं हुआ। बाकी रूम बहुत अच्छा है उस हिसाब से। तो आप लोग भी अगर ऊपर आते हो यहाँ तिरुपति बालाजी में तो आप लोग भी यहाँ पे ले सकते हो। और क्या कैसे करना है वो आपको मैं अलग से एक vlog में बताऊंगी, या इसी पे ही अगर मुझे थोड़ा बहुत टाइम मिला अभी तो फिर मैं बताऊंगी। तो वो अभी चलो चलते हैं, बाकी का घूमना अभी बाकी है तो वो भी कवर करना है ना, तो चलो चलते हैं। और मेरे गला गला नहीं वॉइस का इग्नोर करना, क्योंकि रात भर से सोई नहीं हूँ तो इसलिए मेरा आवाज़ अभी थोड़ा ऐसे निकल रहा है। तो ये ऐसा एक ब्लॉक मिलता है, मतलब इस पर नंबर वाइज लिखा रहता है। जैसे ए ब्लॉक पे हम लोग को तीन सौ पंद्रह नंबर मिला था, वैसे ही हर ब्लॉक यहाँ पे ये इंडिविजुअल हाउस रहता है जो सेपरेट सेपरेट एक एक जन को देते जाते हैं। गार्डन गैलरी, गार्डन नहीं गैलरी, गार्डन भी है पर यहाँ पे मतलब एक के एन सी प्रोजेक्ट जैसा जो रहता है ना उस टाइप का ये। करीबन यहाँ पे आ, कितने होंगे, एक हज़ार समथिंग कुछ होंगे ऐसे ब्लॉकेज बने हुए, और उसमें सब में अलग अलग मतलब एफ जी तक के ऐसा ऐसा करके एक एक नंबर दिए, ठीक है। तो बाकी आप लोग को फिर चलो बताती हूँ आगे आगे। कितना ज़्यादा धूप है बाप रे।
तो इस टाइप का ये ब्लॉक वगैरह बने रहता है, नंबर वाइज यहाँ पे लिखा रहता है। तो वैसे नंबर वगैरह लिखा रहता है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है पहचानने में <laughs> कि अपना रूम कौन सा है। तो इस टाइप का था यहाँ पे।
रोना भी आ रहा है पर यहाँ पे नहीं रुक पाएंगे, अब नीचे जा रहे हैं हम लोग। अंकल पलट पलट के देख रहे थे मुझे, क्या कर रही है पागल टाइप। बहुत अच्छा प्लेस है यार, यहाँ आना चाहिए।
तो अब हम लोग जा रहे हैं वापस, नीचे जाएंगे, स्टेशन जाएंगे। तो यहाँ पे अभी भी मार्केट वगैरह, यहाँ पे जैसे ही रूम से वगैरह निकलोगे तो आसपास में सारे मार्केट वगैरह हैं और नियर बाय पे ही है मंदिर वगैरह भी, ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है रूम वगैरह से हमारे, तो वैसे ही वॉकिंग डिस्टेंस पे ही है, तो आप लोग जा सकते हो। मतलब एक डेढ़ किलोमीटर होता ही क्या है, ऐसे ही जा सकते हो। तो फिर यहाँ पे हर जगह पे वैसे भी बालाजी बालाजी दिख रहे थे, हर जगह पे स्टैचू वगैरह बना था।
बहुत अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे जो मेन स्टैचू वगैरह बना था ये मुझे बहुत अच्छा लगा बालाजी का। तो यहाँ पर ही हर कोई यहाँ के फोटो वगैरह खिंचा रहा था। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा भीड़ रहता था, हर कोई यहाँ पे फोटो खिंचाया है ऐसा है, क्योंकि मेन मंदिर में एंट्री ही नहीं रहता है ना, इसलिए। तो मैं बोली यहाँ पर ही तिलक वगैरह भी लगाती हूँ, क्योंकि अंदर जब जा रही थी मंदिर के तो वहां पे तो तिलक नहीं लगवा पाई थी मैं, मुँह ततरा जा रहे हैं <laughs> कंटिन्यू बोल बोल के। तो यहाँ पे मम्मा भी लगा ली थी तिलक। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो वगैरह बनाए, हम लोग बहुत सारा फोटो वगैरह खिंचवाए। तो और आप लोग शॉर्ट्स वगैरह देखी हो कि नहीं देखी हो, मैं अभी बहुत सारा शॉर्ट्स वगैरह यहाँ का डालने भी वाली हूँ, तो उस पर भी लाइक कमेंट करते रहना यार, सपोर्ट करो जल्दी थोड़ा। तो गाड़ी जब तक की आ रही थी तब तक बोले हम थोड़ा सा और शॉपिंग वगैरह कर लेते हैं, थोड़ा बहुत और सामान कुछ अच्छा मिल तो देख लेते हैं करके मैं आ गई थी यहाँ पे। तो बहुत अच्छा अच्छा चीज़ मिला मुझे। तो यहाँ पे मुझे ये चीज़ बहुत अच्छा लगा कार पे लगाने के लिए। तो मैं अभी सोच रही हूँ, प्लान कर भी रही हूँ कि मुझे कार एक चाहिए, तो इसके लिए मैं सोची अभी से ही ले जाती हूँ मैं पहले से करके। तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगे, मतलब बालाजी के साथ। तो अब हमारा गाड़ी आ गया है और हम बैठ भी चुके हैं, सामान वगैरह भी सारा चीज़ हो गया है सेट। तो अब हम लोग जा रहे हैं वापस। तो ये इस टाइप का ही मैं ना कार पे लगाऊंगी करके सोच रही थी बालाजी का ही, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं वो जो लक्ष्मी माता और बालाजी का है ना वो ली थी, तो अभी तो घर पे लाके ही रख लेती हूँ, जो जब भी कार होगा तो मैं अपनी कार पे आऊंगी, सोच रही हूँ एक बारी बालाजी के दर्शन करने के लिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है कार पे ऐसे लॉन्ग ड्राइव टाइप में जाना। तो ये पहाड़ के ऊपर है करके यहाँ का व्यू वगैरह इतना प्यारा लगता है, इतना प्यारा प्यारा, मतलब घाटियाँ वगैरह इतनी सुंदर लगती है ना, बहुत अच्छा लगता है। तो रुको मैं आप लोग को बैक कैमरा करके भी दिखाती हूँ। तो हम लोग दोनों जने बैठ गए थे, मतलब मम्मी और मैं, यहाँ पे जीप के सामने में, और हम लोग आ भी गए। <laughs> मैं वही सोच रही थी क्योंकि नॉर्मल हम लोग मतलब जैसे यहाँ रायपुर पे अगर जाने का सोचे भी तो हम लोग तो ई रिक्शा में भी नहीं आ सकती, इतनी छोटी छोटी सीट रहती है। लेकिन यहाँ गाड़ी की सीट वगैरह बहुत अच्छी अच्छी रहती है, मतलब बड़ी रहती है। तो यहाँ पे ऐसी गाड़ियाँ वगैरह बनी थी, बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब ऐसे कि बार बार गिरते जाओगे, कभी इधर कभी उधर, ऐसा था। तो रोड बहुत अच्छा लगा मुझे। तो यहाँ पर भी ड्राइव करना तो नेक्स्ट लेवल ही बाबा, मतलब बहुत मुश्किल है यहाँ पर भी ड्राइव करना, क्योंकि एकदम जलेबी के टाइप का राउंड राउंड है यहाँ का भी रास्ता वगैरह। तो लेकिन बहुत अच्छा दिख रहा था, मतलब व्यू बहुत अच्छा लग रहा था। देखते देखते ऐसा लग रहा था कि कब हम लोग वापस आ गए पता ही नहीं चला। तो आते टाइम क्योंकि पीछे बैठे थे तो हम लोग को उतना ज्यादा पता नहीं चल रहा था, लेकिन अभी सामने से देखने पे और ज्यादा अच्छा लग रहा था और मुझे तो बहुत मजा आ रहा था। और मेरा भाई अभी पीछे बैठा था बेचारा सामान के साथ में, बोले कि तो यहाँ पे बहुत सारा स्टैचू वगैरह भी रास्ते पे बना बना है, तो अगर आप लोग पर्सनल गाड़ी वगैरह करके आते हो तो आप लोग वो सब भी देख सकते हो। वहाँ पे अगर फोटो वगैरह वीडियो वगैरह लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो। बाकी यहाँ पे भी जैसे श्रीशैलम में जा रहे थे ना, काव अ, मतलब जैसे कावड़ लेके जाते हैं या पैदल यात्रा जाते हैं, तो यहाँ पे भी वैसे ही दर्शन करने के लिए यहाँ पे भी पैदल आते हैं लोग। तो रास्ते पे ऐसे आप लोग को दिख जाएंगे आते जाते टाइप का। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था और यहाँ पे व्यू वगैरह देख के मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं विशाखापट्टनम ही आ गई, क्योंकि वहाँ पे जैसे कैलाश गिरी जाओ तो वैसे ही नज़ारा दिखता है ना, तो मुझे बुला रहा है विशाखापट्टनम। और फिर हम लोग पहुँच गए थे। उसके बाद हम लोग को भूख लगी थी तो फिर हम लोग बोले कि खाना वगैरह खाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक थाली ऑर्डर किए थे और एज यूजुअल मैं अपना चाउमीन ही ऑर्डर की थी। तो फिर ये मतलब ऐसा ना, ये गोभी चिल्ली टाइप भी, मतलब गोभी पकौड़ा बोल सकते हो शायद, तो इस टाइप के यहाँ पे कंपलसरी है। यहाँ ऐसा लगता है हर चीज में मिलता ही मिलता है। श्रीशैलम में भी देखी थी तो ऐसा ही मिल रहा था, यहाँ पे भी ऐसे ही मिला। और केले के पत्ते पे यहाँ पे भी मिल रहा, बहुत अच्छा लगा मुझे। तो तो ट्रेन में अभी थोड़ा टाइम था इसलिए हम लोग बोले कि यहाँ पे सामान वगैरह रख लेते हैं। और आसपास में भी बहुत सारे यहाँ पे मंदिर वगैरह है तिरुपति बालाजी में, तो यहाँ पर भी दर्शन कर लेते हैं। और भोले बाबा का भी यहाँ पे मंदिर है जिसका नाम है श्री कालहस्ती। और ये जो शिवलिंग है ना, ये वायुलिंग है, मतलब जैसे पांच तत्वों से बनता है ना, अग्नि, वायु, जल, इस टाइप का। तो ये जो है वायुलिंग शिवलिंग है। और फिर हम लोग यहाँ पे बस करके आ रहे थे और यहाँ पे जैसे ही हम लोग श्री कालहस्ती मंदिर पहुंचने वाले थे तो डेकोरेशन वगैरह देख के इतना अच्छा लग रहा था। मतलब महाशिवरात्रि का टाइम है तो इतना प्यारा डेकोरेशन वगैरह हुआ था, पूरा रोड वगैरह सजा हुआ था यहाँ पे। और जैसे कैलाशगिरी में भगवान जी है ना, मतलब पार्वती माता और भोले बाबा, तो उस टाइप का ही यहाँ पे भी पहाड़ के ऊपर में एक मतलब स्टैचू वगैरह बना हुआ है भोले बाबा का। लेकिन यहाँ पे भी मतलब साउथ के कोई भी मंदिर में कैमरा अलाउड नहीं होता है। मैं क्या कर सकती हूँ, मतलब वहाँ पे कोई भी रिकॉर्डिंग वगैरह कर ही नहीं पाई हूँ, जितना अपन हो पाया मैं करी हूँ। तो यहाँ पे कुछ कुछ राहु राहु दोष वगैरह रहता है जैसे ये, और सर्प दोष वगैरह का, तो यहाँ पे पूजा वगैरह करते हैं। तो ये मंदिर इतना प्यारा डेकोरेशन हुआ था यहाँ पे और दर्शन वगैरह भी हम लोग को बहुत अच्छे से हो गए। और जैसे उज्जैन में पालकी निकलती है ना, उस टाइप का यहाँ पे भी हम लोग को दर्शन करने के लिए मिल गया। शिवरात्रि का टाइम था करके बहुत अच्छे से दर्शन हुआ और बहुत ज्यादा भीड़ भी थी यहाँ पे भी। तो आप लोग जैसे वी आई पी पास वगैरह लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो, मतलब दो सौ रुपये तीन सौ रुपये पर पर्सन के हिसाब से रहता है। तो हम लोग भी वी आई पी पास लेके ही दर्शन किए। और ये जैसे मैं बता रही थी ना कैलाशगिरी पे जैसे है भोले बाबा, तो यहाँ पे भी वैसा मंदिर है।
तो और यहाँ पे एक चीज और दिखा मुझे, मतलब इतने बड़े बड़े साइज के बैल आए थे, मतलब वहाँ पे भोले बाबा के पास में दर्शन करने अंदर मंदिर के अंदर लेके जाते हैं, आप लोग देख के ही डर जाओगे, इतने बड़े बड़े साइज के थे। तो, तो अब दर्शन करके हम लोग वापस जा रहे हैं। ट्रेन का टाइम भी हो चुका था, तो बोले कि थोड़ा टाइम पहले ही चले जाते हैं क्योंकि कोई भरोसा नहीं रहता है। और यहाँ पे मैंने पूरा बस बुक कर लिया था। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग के सिवा इस बस में कोई भी नहीं बैठा था। तो पर फिर भी यहाँ पे ये चीजें बहुत अच्छी लगी, चाहे एक सवारी बैठे चाहे दो सवारी बैठे, लेकिन यहाँ पे बस वगैरह चलाती है कंटिन्यू, यहाँ पे बस वगैरह चलती रहता है, तो आप लोग को दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ का ये ब्रिज वगैरह भी मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब मेट्रो है शायद ये। बाकी मुझे कितना बजट वगैरह लगा, कितना क्या कैसे आना चाहिए, उसका एक अलग से vlog बनाऊंगी, पर आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, bye bye.